होता है यहाँ पर यू दो हज़ार एक। एक बार इसके पावर में V C D T charge L D O की लाइन की जगह क्या यूज़ किया वो भी देख लेंगे, या फिर यही सेम लाइन यूज़ किया है क्या। तो इसका जो पावर एसी का नंबर है सिक्स थ्री फाइव एट, इससे पहले जो देखे थे आप six three five seven C R B थी, तो ये फाइव एट डब्ल्यू है। इसमें आपको वही चार्जर I F वाले सेक्शन में देखेंगे, या कोई फ्यूल गेज का सेक्शन दिया तो वहां पे चेक कर लेंगे। ये हमारा बक सेक्शन है, ये होता है एल डी ओ सेक्शन। इसके बाद जो सेक्शन दिख रहा है हमारा ये है charger I F section. I C बदल गई, लेकिन यहाँ पर देखिए नाम सेम है, वी सी डी टी और चार्ज एल डी ओ, और बस नंबर बदल गया क्योंकि ये आई सी का नंबर बदल गया। और इसमें भी वही रजिस्टर रहेगा सेवन पॉइंट फाइव के और थ्री थर्टी और थर्टी नाइन के, वही वीबस का वोल्टेज आएगा। यहाँ पे पाँच वोल्ट होगा और इधर देखोगे तो जीरो पॉइंट फाइव होगा। मतलब नोट नाइन में भी सेम रियलमी जैसा ही सर्किट दिया है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। इसकी दो लाइनें वापस से कंपेयर करा देता हूं मैं आपको। यू दो हज़ार सेम सर्किट है, आईसी का नंबर अलग है, बट सर्किट जो दिया इसका सेम वही रजिस्टर्स लगाया है, कोई डिफरेंस नहीं करा। एक और पावर में भी देखेंगे, आप देखोगे तो सेम दिखेगा आपको। यहाँ सेवन पॉइंट फाइव के है और इसके में भी देखिए सेवन पॉइंट फाइव के, यहाँ पे थ्री थर्टी के, थर्टी नाइन के, और रियलमी सी टू में भी देखेंगे थ्री थर्टी के, थर्टी नाइन के, मतलब सेम है। और अंदर भी नाम सेम दिया है, V C D T charge L D O, और इधर भी देखिए V C D T charge L D O. तो डिटेक्शन के लिए यही दो लाइन दिया है। चलिए एक और कोई मीडियाटेक का आईसी खोलते हैं। यहाँ हार्डवेयर सोल्यूशन में नहीं देता है। M T K note twelve diagram है, Note ten S M T K होता है, इसका डायग्राम भी है, इसमें एक बार चेक कर लेंगे। अपने को आईसी से मतलब है, कोई भी मॉडल रहने दीजिए। ये देखिए मीडियाटेक का सीपीयू है, तो आ जाते हैं इसके पावर में। तो पावर ऐसी लगा होता है यहाँ पर यू आठ सौ एक, यहाँ पे मेन पावर है क्योंकि क्रिस्टल यहाँ लगा है एक्स बारह जीरो एक। तो आ जाते हैं पावर आईसी में। इसमें जो आईसी लगी है सिक्स थ्री फाइव नाइन, और इससे पहले जो मैं बताया आपको सिक्स थ्री फाइव एट, और इससे पहले जो मैं आपको बताया six three five seven C R V, मतलब तीन चार अलग अलग आईसियाँ कंपैरिजन बता रहा हूँ मैं आपको। देखिए six three five seven C R V है, ये वाला मीडियाटेक का आईसी है, और फिर इसके बाद में देखें ये फाइव एट है, और अभी जो लेटेस्ट फाइव जी का देख रहे हैं हम लोग इसमें फाइव नाइन लगा है। अब इसमें चार्जिंग की जो वी बस की लाइन है हमारी वी सी डी टी की, उस लाइन को थोड़ा सा देख लेंगे। ये चार्जर I F section में देख रहे हैं आप लोग, जितने भी थे वो सारे चार्जर I F section में ही देखे आप। नोट नाइन में भी हम देखें तो ये चार्जर I F section है, और रियलमी सी टू में भी देखें तो वो भी हमारा चार्जर I F section में ही देखे हम लोग। तो यहाँ पे आपको कंपैरिजन में समझ में आ जाएगा। ये देखिए चार्जर I F में ये सी टू में, और Redmi Note nine में चार्जर I F section में वही लाइन। और अब यहाँ पर देखिए इस वाले मॉडल में बैट यहाँ पे सिर्फ सिर्फ एक ही लाइन आ रही है चार्जर डिटेक्शन के नाम से। यहाँ पर V C D T charge L D O का कंसेप्ट खत्म हो चुका है। और ये लाइन कहाँ से आ रही है थोड़ा चेक कर लेते हैं। आईसी में डी टेन में आ रही है, और आईसी कौन सा है सिक्स थ्री फाइव नाइन, और आ कहाँ से रही है थोड़ा देख लेते हैं। ये देखिए ये हमारी मीडियाटेक की सिक्स थ्री सिक्स जीरो जो मेन चार्जिंग आईसी होती है उसके अंदर से सी सेवन नंबर से चार्जिंग डिटेक्शन हो रही है। क्यों डिटेक्ट हो रही है? जैसे ही यहाँ पर पांच वोल्ट लगेगा इस आईसी में, जो हमारी मेन चार्जिंग आईसी है सोलह जीरो एक, यहाँ पे ऊपर आता है इसमें हमारा पांच वोल्ट we बस का। ये देखिए यहाँ से आएगा V bus U S B in पांच वोल्ट, और यहाँ से मिलेगा पी एम I D, और यहाँ लगेगा हमारा बूट कैप, यहाँ से निकलेगा हमारा वी पी एच का वोल्टेज जिसको वी एस वाई एस बोलते हैं। उसके बाद उसके बाद यहाँ से निकलेगा we bat जो कि बैटरी कनेक्टर पे जाता है। लेकिन यहाँ पे जो हमारा V C D T charge L D O का कंसेप्ट था वो खत्म हो गया है, और खत्म होकर के यहाँ पर बन गया है चार्जिंग डिटेक्शन।
ये वाला। तो यहाँ पे नाम चेंज हो गया है चार्जिंग डिटेक्शन के नाम से। लेटेस्ट साइज six three five nine में आपको जो हमारा वी सी डी टी का कंसेप्ट था उसका नाम चेंज हो गया। तो यहाँ पे हम वी सी डिटेक्शन लिखे थे, तो यहाँ पे एक और नाम लिख लेंगे, control V, charging detection B, और यहाँ पे लिख लेंगे M T six three five nine. तो U S B detection, VBUS detection या चार्जिंग डिटेक्शन बी, तीनों नाम में से कोई भी एक नाम हो सकता है। तो इनको आपको चेक कर लेना है यहाँ पर इस वाले। अब बीच में कोई कंपोनेंट ही नहीं मिल रहा है अपने को, तो हम कहाँ चेक करेंगे, थोड़ा देख लेंगे। ये देखिए यहाँ से लाइन निकली है और पावर आईसी के अंदर चला गई, कोई कंपोनेंट नहीं है बीच में। तो आपको चेक कैसे करना पड़ेगा, ये आईसी को उठा करके डी टेन नंबर गोले पे चेक करना है आपको। इसमें कितना बॉल पे होगा, डी टेन बॉल आईसी निकाल करके डी टेन बॉल पे आपको चेक करना है। तो ये आपको लेटेस्ट सेट में है। अब ये सिक्स थ्री फाइव नाइन जो बता रहा हूं मैं आईसी आपको, six three five nine M T six three five nine. अब ये कितने सेटों में आती है थोड़ा बता देता हूं आपको। सब में डी टेन में आएगी। अब ये देखिए फाइव जी में है ऐसी है पूरा फाइव जी फाइव जी ज्यादातर फाइव जी सेटों में मिलेगी। ये देखिए फाइव जी, ये भी फाइव जी, ये भी फाइव जी, नोट टेन तो हालांकि फोर जी है, लेकिन ये ऐसी जो लगती है ये V twenty one, Oppo A ninety four five G, Reno four Z five G. तो मेरा बताने का मतलब ये है कंसेप्ट कि ये जो आईसी लगती है latest M MediaTek power M T K power, ये किस में लगेगी, four G and five G. ठीक है, याद रख लीजिए। आईसी का नंबर क्या है, six three five nine, six three five nine V P P, six three five nine V K P, six three five nine V N P, ऐसे अलग अलग नंबर रहेंगे इसके। और ये जो मॉडल है हमारा अभी जो हम देख रहे थे Note ten S, Note ten S में कैसी दिखती है देख लीजिए। ग्लास आईसी रहेगा, सिल्वर कलर का ग्लास आईसी आता है।
अब इसमें जो लगा है six three five nine V K P लगा है, ठीक है, ये ब्लैक कलर का है इसमें, तो इसके कलर भी बदलते हैं। हालांकि ये नंबर आपको बता दिया हूं मैं, V K P, V N P और वी पी पी। इसके साथ आपको ये नीचे का नंबर मैच करना है, टू वन थ्री फाइव है ना, यहाँ पे two one double two, one nine double five, one nine double one ऐसा आता है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक मैच करना है आपको, सिर्फ ये तीन नंबर देखकर नहीं डालना है, ये तीन नंबर में भी वर्जन आते हैं तो वर्जन देख के डालना है। तो ये हमारा छब्बीस मेगाहर्ट्ज का क्रिस्टल यहाँ पे लगा है। तो बहरहाल आपको इसमें जो लाइन आएगी चार्जिंग की डिटेक्शन लाइन आएगी, V C D T charge L D O इस मॉडल में नहीं मिलेगा, याद रख लीजिए। नोटेड प्रो भी हमारा एम टी के है, एक बार इसमें भी चेक कर लेंगे। इसकी पावर एसी का नंबर है U four two zero one. Diagram में आएंगे, इसमें जो पावर एसी लगा है सिक्स थ्री फाइव नाइन, यही पावर एसी लगा है अभी जो हम लिख रहे थे six three five nine noted pro में। अब इसमें हम देखेंगे हमारा वो वाला सेक्शन किधर है चार्जिंग डिटेक्शन का, ये देखिए डी टेन नंबर सेम अभी हमने ऑलरेडी लिख लिया था, यहाँ पर भी डी टेन बॉल, इसी बॉल पे ये नाम से आएगा चार्जिंग डिटेक्शन पी के नाम से, तो यहाँ पर भी वही नाम से आ रहा है चार्जिंग डिटेक्शन, ठीक है, यहाँ पर भी वही नाम। तो ये किधर जाएगी, ये सिक्स थ्री सिक्स जीरो में जाएगी, ये वाली आईसी के सी सेवन नंबर पे। ये हमारी होती है सिक्स थ्री सिक्स जीरो में, हमेशा आ जाएगा सी सेवन में। तो यहाँ पे लिख लेंगे इसको M T six three six zero में कितने नंबर में आएगा, C seven, C seven ball से ये आउट होगा। कौन सा लाइन आउट होगा, C H R D E T B वाली लाइन, और आएगा यहाँ पर डी टेन में हमेशा। तो चार्जिंग आईसी से निकलेगा, ये हमारी रहेगी मेन चार्जिंग आईसी, ठीक है। ये है हमारा कंसेप्ट। यहाँ से ट्रैक निकलेगा, इसमें जाएगा, एक वोल्टेज है ये, या फिर आप इसको एक सिग्नल बोल सकते हैं। जब चार्जर लगाएंगे तभी यहाँ पे वोल्टेज जाएगा, तो पावर आईसी को समझ आएगा कि चार्जर लग चुका है और वो उसी के थ्रू चार्जिंग का लोगो दिखाएगी, परसेंटेज दिखाएगी। तो ये मीडियाटेक में है अब, मतलब एम टी के में आपको ऐसा मिलेगा।
अब एक और चीज यहाँ पे भी देख लीजिए, वही ड्रॉ करें अपन। पाँच वोल्ट वीबस का चार्जिंग एसी में जाता है, पावर में जाएगा तो तीन सौ तीस के का और थर्टी नाइन के का दोनों का डिवाइडर सर्किट बन के V C D T zero point five बन के इधर जाएगा। और एक लाइन यहाँ से निकली सेवन पॉइंट फाइव के रजिस्टर से टू पॉइंट एट वोल्टेज यहाँ पे बन गया। अब कई बार आप सैमसंग में देखे होंगे आप ऐसा वाला सर्किट मिलता है बैटरी थर्मल का, ठीक है। तो इसमें भी डिवाइडर सर्किट यूज करते हैं, हंड्रेड के के दो रजिस्टर लगाते हैं, इनपुट में देते हैं वन पॉइंट एट और आउटपुट निकलेगा जीरो पॉइंट नाइन ऐसा। इसको बोलते हैं अपन फ्यूल गेज सर्किट या फिर सॉरी इसको बोलते हैं बैटरी थर्मल थर्मल लाइन, और ये होता है डिवाइडर सर्किट। और सी पी यू को जीरो पॉइंट नाइन जब तक मिलता रहेगा वो बैटरी के थर्मल को कोई एरर नहीं देगा। यहाँ पे वोल्टेज बढ़ गया तो टेम्परेचर लो आएगा, वोल्टेज गिर गया तो टेम्परेचर हाई आएगा। तो कितना गिरेगा कितना कम होगा, मतलब zero point eight zero point seven तक चलेगा, उसके नीचे चल गया वोल्टेज तो हाई टेम्परेचर होता रहेगा। इधर one volt one point one रहेगा, वन पॉइंट टू रहेगा तो चलता रहेगा, उससे अगर वोल्टेज बढ़ गया तो टेम्परेचर लो का एरर आएगा। तो ये सर्किट हमारा सैमसंग के सारे मॉडल्स में यही सर्किट होता है। यहाँ पे मैं ड्रॉ भी किया हूँ, आपको अभी बताता हूँ इसको। चलिए, वीवो में और सैमसंग में दोनों में सेम रहता है। ये वाला मैं आपको M three zero seven M thirty का बता रहा हूँ, सैमसंग के एम थर्टी से निकाला हूँ मैं। हालांकि वीवो के काफी सारे सेटों में सेम रहेगा और सैमसंग के सेटों में भी सेम रहेगा। इसको थर्मल एरर बोलेंगे।